दोस्तों अगर आप भी हैं IPL के बड़े फैन तो जल्दी से कर दीजे हमारी वीडियो को लाइक इसके अलावा IPL की लेटेस्ट न्यूस के साथ अप टूडेट रहने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और बैल आइकन भी दबा दें दोस्तों KKR याने कोलकाता नाइट राइडर्स की टीम के लिए बहुती शानदर अपडेट में लेकर आया हूँ खैर ये कोई अपडेट नहीं है बट एक कैलकुलेशन वीडियो होने वाली है जो की खास तौरबर बेस्ट है साल 2014 याने अपकमिंग जो आईपल होने वाला है उसमें टीम केकर की ओपनिंग पेर को लेकर अब यहाँ पर कुछ कंक्यूजन भी है क्योंकि आल्रेडी तीन से चार जो प्रॉपर ओपनर्स होते है वो मौझूद है टीम केकर के पास इसके अलाव अभी मिनी ओक्षन भी आना भागी है तो यार लेट सी किस तरह से यहाँ पर केकर सब कुछ मैनेज करेगा उसी के बारे में आज मैं डिसकेशन करने वाला हूँ तो यार वीडियो पसंद है तो लाइक शेर जरू कर देना चैनल पर यार सब्सक्रिप्शन आप जब भी क्या भी आन कर दो अब बात करें तो वैंकटेश अयर एक ओपनर है जेसन रॉय एक ओपनर है रहमनुला गुरबाज एक ओपनर है नरायन जगदीशन एक ओपनर है तो टोटल यह चार ओपनर हो चुके हैं अब आर्या देसाई को एक भी मौका नहीं मिला गया है वो एक रिप्लेस्मेंट थे रिप्लेस्मेंट नहीं थे वो एक अक्चूली क्या था कि यहाँ पर स्पॉर्ट इंडियन प्लेयर का खाली था तो वो उसमें आये थे तो इस हिसाब से आर्या देसे एक भी मुकाबला नहीं के लिए तो उन्हें नहीं यहाँ पर शामिल करेंगे इसी तरह से लिटें दास भी हाँ पर एक मुकाबला जरूर के लिए थे बठ हो सकता है कि अब टीम उनको ना रिटें करें ना वो खुद रिटें होना चाहें तो इस वज़े से मिनी आईपेल के अंदर वो भी भाहर जाएंगे तो कुल मिलाकर ही चार में आपको नाम बता है वहीं है क्योंकि यहाँ पर हमें मन्दीप सेंग इसके ला सुनील नारायन ऐसे थोड़े बहुत टाइम पास खिलाड़ी भी देखने को मिल सकते हैं ओपनीं के तौर पर बड़ी जो में ओपनर से यह चारी है वेंकटेश एयर जेसन रोय रहमनोला गुर्बास और नारायन चगदीशन अब नारायन तो हमें यहाँ पर सेम बिलिंग्स की वापसी देखने को मिल सकती हैं कैर वो सब बात की बात है बट यहाँ पर जेसन रोय की अभी पर्फॉर्म जिद्धी खास रही नहीं है यहाँ पर एले के यार के लिए बटा ठीक है आने वाले टाइम में वो आईपल को तो काफी अच जार चोईस के अंदर ओपनिंग पर टीम के क्या होने वाली है